Hello my dear students, कैसे हैं आप सभी। मैं हूं मुदिता और आप सभी का स्वागत है MuDita I A S WaRriors में। क्लास टेंथ की वर्कशीट नंबर थर्टी करने वाले हैं आज हम, जो इस वीक की लास्ट वर्कशीट है, twelfth of September twenty twenty की वर्कशीट है जिसे हम सॉल्व करने जा रहे हैं। आप हम इसमें क्या पढ़ रहे थे, इंडियन इकोनॉमी को पढ़ रहे थे, अर्थव्यवस्था का ये चैप्टर है जिसे हम पढ़ रहे थे। इसमें लास्ट वर्कशीट में हमने देखा था बहुराष्ट्रीय कंपनियां बहुराष्ट्रीय कंपनियां और जो वैश्वीकरण है वो किस प्रकार से बढ़ता है, वैश्वीकरण को बढ़ाने के लिए कौन से कारक होते हैं, सूचना और प्रौद्योगिकी के बारे में देखा था। और इसके साथ में ही कुछ केस स्टडी दी गई थी क्वेश्चन के रूप में जो आपने सॉल्व की थी। आज हम पढ़ने वाले हैं कि जो वैश्वीकरण है, भारत में वैश्वीकरण का प्रभाव। पहले हम जो पढ़ रहे थे वो पूरा विश्व में पढ़ रहे थे, आज हम पढ़ने वाले हैं कि भारत में वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ा है। और इसमें भी आज जो आपको चार क्वेश्चन दिए गए हैं उसमें से एक क्वेश्चन अगेन केस स्टडी पे आया है। तो आप बोलेंगे आपको केस स्टडी कुछ ज़्यादा ही करवाई जा रही है, तो बेटा आपको केस स्टडी बहुत अच्छे से समझना है और प्रैक्टिस करना है, क्योंकि अगर हर वर्कशीट में आपको केस स्टडी दिया जा रहा है तो संभव है कि आपके एग्जाम में भी केस स्टडी पूछा जा सकता है। और केस स्टडी कभी भी आप रट नहीं सकते क्योंकि हर बार नई बना के दी जाती है। देख लेते हैं क्या यहाँ पढ़ना है, भारतीय अर्थव्यवस्था में वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ा है। तो देखिए, भारत में जो है भारतीय अर्थव्यवस्था का वैश्वीकरण एक लंबा सफ़र रहा है, क्योंकि हम देखेंगे कि भारत का जो टाइम पीरियड है अलग अलग अवस्थाओं से गुजरा है। वैश्वीकरण और उत्पादकों स्थानीय एवं विदेशी दोनों के बीच और अधिक प्रतिस्पर्धा में दोनों के लिए विशेष रूप से शहरी क्षेत्रों में धनी वर्ग के उपभोक्ताओं को लाभ दिया है। अगर हम वैश्वीकरण का प्रभाव देखें तो इससे उपभोक्ताओं को यानी कस्टमर को ज़्यादा बेनिफिट हुआ है। कैसे? वो भी शहरी क्षेत्र के जो कस्टमर्स हैं, जैसे आप और हम लोग हैं जो दिल्ली और ऐसे शहरों में रहते हैं, उन्हें इसका ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है। कैसे प्रॉफिट हुआ है? जैसे कि आप एक पाउडर ख़रीदने जाते हैं, पहले क्या था कि पहले आपके पास दो या तीन मैन्युफैक्चरर होते जिनका आपको कंपनी का ख़रीदना पड़ता, लेकिन इन कंपनियों के आ जाने से और वैश्वीकरण के कारण आपके पास क्या होगा, चॉइस होगी, मल्टीपल पाउडर की कंपनीज होंगी जिसमें आप चूज़ कर सकते हैं कि हाँ इसकी क्वालिटी अच्छा है, इसका प्राइस अच्छा है, तो आप कंपेयर कर सकते हैं। यानी कस्टमर के पास बहुत ज़्यादा विकल्प हो जाते हैं इसके द्वारा। अब कई उत्पादकों के लिए बेहतर गुणवत्ता और कम कीमत का आनंद लेते हैं। अब क्या होगा, अगर सब लोग अपना प्राइस बढ़ा देंगे तो क्या करेगा आप कस्ट आप कस्टमर कैसे खरीदते हैं, जिसका प्राइस भी कम हो और जिसमें क्वालिटीज़ भी अच्छी हो। तो इस तरीके से जो कस्टमर है उसका बेनिफिट होता है, उपभोक्ता का फ़ायदा होता है।
उपभोक्ता, उत्पादक और श्रमिकों पर वैश्वीकरण का एक समान प्रभाव नहीं पड़ा है। ये तो हमने देखा कि सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा हुआ वो तो कस्टमर का हुआ, क्योंकि कस्टमर के लिए मल्टीपल चॉइस हो गई। अगर एक मनमानी करेगा तो वो दूसरी कंपनी का प्रोडक्ट खरीद लेगा, और एक बहुत ज़्यादा प्राइस कोई कंपनी बढ़ा देती है, आप कोई परफ्यूम यूज़ करते हैं उसका अचानक से बहुत ज़्यादा प्राइस बढ़ जाता है, तो आप क्यों खरीदेंगे, आप दूसरी ब्रांड का ले लेंगे, उससे बेहतर मिल जाएगा आपको कम कीमत में। तो इससे क्या हो जाता है, कस्टमर का तो बेनिफिट होता है, आपको हमको बेनिफिट होगा, लेकिन अगर हम देखें इससे हमारे जो उत्पादक हैं, श्रमिक हैं, सब पे सबको इसका बेनिफिट नहीं हुआ है, सब पे इसका अलग अलग प्रभाव पड़ा है। वो क्या प्रभाव पड़ा है उसे हम देख लेते हैं एक टेबल की फॉर्म में। यहाँ पे आपको थ्री कॉलम्स दिखाए गए हैं टेबल की फॉर्म में और उसकी छोटी छोटी इमेज बनाई है। थोड़ा सा मैंने जूम किया था जिससे आपको दिख जाए। नंबर वन कॉलम है बहुराष्ट्रीय कंपनियों पर प्रभाव। ये जो वैश्वीकरण है, वैश्वीकरण का मतलब आप समझते हैं सारी जो देश की, दुनिया की पूरे जो कंट्रीज़ हैं वो तेज़ी से आपस में क्लोज आती हैं, अच्छे रिलेशन बनते हैं, ठीक है, और बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, इसे वैश्वीकरण कहते हैं। तो वैश्वीकरण का क्या क्या प्रभाव पड़ा है, तीन कॉलम दिखाएं। नंबर वन है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों पे क्या प्रभाव पड़ा है। तो भाई बहुराष्ट्रीय कंपनियों का तो बेनिफिट ही हुआ है, क्योंकि बहुराष्ट्रीय कंपनियों को वैश्वीकरण से काफ़ी लाभ हुआ है। दूसरा है शीर्ष भारतीय कंपनियों पर। शीर्ष भारतीय यानी इंडिया की जो टॉप मोस्ट कंपनियां हैं उनका क्या फ़ायदा या नुकसान हुआ है, उन पे क्या प्रभाव पड़ा है। और थर्ड वन है छोटे भारतीय निर्माता, यानी ऐसे मैन्युफैक्चरर जो छोटे मैन्युफैक्चरर हैं, जिनकी कंपनियां छोटी हैं या छोटे स्केल पे वो प्रोडक्शन करते थे। तो एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों का क्या फ़ायदा हुआ है। तो अगर आप बहुराष्ट्रीय कंपनियों को देखेंगे जूम करके, तो उद्योगों में सेल, फोन, इलेक्ट्रॉनिक, इसके अलावा जितने भी आपके फूड या ये सॉफ्ट ड्रिंक वाले प्रोडक्ट्स हैं, सेवाओं में निवेश बढ़ा है। जो इस तरह की चीज़ें होती हैं, जैसे खाने पीने की, इलेक्ट्रॉनिक्स की, इन सारी चीज़ों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने अपना निवेश बढ़ाया है, क्योंकि इसकी डिमांड आज के टाइम में बहुत ज़्यादा है। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आप देखते हैं कितना ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। सेल पे सॉफ्ट ड्रिंक्स यानी पीने के लिए अलग अलग तरह के जो उत्पाद आते हैं, ड्रिंक्स आती हैं, cold drinks, types of cold drink, तो इसमें निवेश बढ़ा है बहुराष्ट्रीय कंपनियों का। जाहिर सी बात है निवेश वो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उनका फ़ायदा हो रहा है। सेकंड पॉइंट है उपरोक्त उद्योगों में नई नौकरियों का सृजन हुआ है। जब बहुराष्ट्रीय कंपनियां, कोई भी बहुराष्ट्रीय कंपनी इंडिया में आके स्टैब्लिश होगी, अपनी ब्रांच खोलती है, तो वो काम भी तो देगी, नौकरी देने के लिए वो अपने यहाँ से लोग तो लेके आएगी नहीं, भारत के लोगों को ही नौकरी देगी, आप लोगों को ही नौकरी देगी, तो इससे नौकरी का सृजन भी होता है। इन उद्योगों को कच्चे माल आदि की आपूर्ति करने वाले स्थानीय कंपनियां समृद्ध हुई हैं। अब मान लीजिए एक यू एस की कंपनी है, वो इंडिया में इस्टेब्लिश होती है, तो इंडिया में इस्टेब्लिश होगी तो वो यहाँ के लोगों को नौकरी देगी, ठीक है। नंबर टू, उसको कुछ बेसिक चीज़ें चाहिए होंगी मैन्युफैक्चर, जो सब सामान वो अपने घर से तो ला नहीं सकते, अमेरिका से उठा उठा के बहुत महंगा पड़ेगा, तो वो यहीं से खरीदेंगे। तो यहाँ से जिन कंपनियों से वो सामान कच्चा माल खरीदते हैं वो कंपनियां भी फ़ायदे में जाती हैं, बेनिफिट कमाती हैं। तो इससे आप ये कह सकते हैं कि वैश्वीकरण का अच्छा प्रभाव किस पे पड़ा है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों को। बहुराष्ट्रीय कंपनियों को उससे काफ़ी सिर्फ प्रॉफिट और प्रॉफिट हुआ है। अब बात करते हैं शीर्ष भारतीय कंपनियों की। वो भारतीय कंपनियां जो टॉप पे हैं उन्हें क्या फ़ायदा हुआ या नुकसान? उन्होंने नई तकनीक और उत्पाद के तरीकों में निवेश किया और उसमें उत्पादक मानकों को बढ़ाया है। क्योंकि हमारे कॉम्पिटिटर जब बढ़ते हैं बेटा, आपका जो सामने वाला है आपसे बेहतर घर बनाएगा तो आप भी कंपटीशन में बेहतर बनाएंगे, ठीक है। तो क्या है कि इसकी वजह से जो इंडिया का मैन्युफैक्चरर थे, इंडिया में जो उत्पादक थे, बड़े बड़े कंपनी वाले थे, उन्होंने क्या किया, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया कि भाई अगला इतना अच्छा बेच रहा है तो हम भी ऐसा बेचेंगे, वरना हमारी मार्केट में बिकेगा नहीं। साथ साथ बदलाव किए तो इससे उनका बेनिफिट हुआ। कुछ कुछ ने विदेश कंपनियों के साथ सहयोग प्राप्त कर लिया। कुछ कंपनियों ने क्या किया कि अपनी ही कंपनी को बहुत सारी टेक्नोलॉजी में चेंज किया, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया, ठीक है, अपनी कंपनी को और ऊंचा बनाया। कुछ लोगों ने क्या किया कि विदेश कंपनियों के साथ पार्टनरशिप कर ली कि मिल के काम करते हैं, आप हमारे यहाँ काम कर रहे हैं तो मिल के काम करते हैं, ठीक है। कुछ बड़ी भारतीय कंपनियां खुद बहुराष्ट्रीय कंपनियां बन गई और कुछ भारतीय कंपनियों ने क्या किया, जो बड़ी कंपनियां थी उन्होंने कहा कि हम भी बहुराष्ट्रीय कंपनियों की तरह काम करेंगे, हम भी अपनी ब्रांच जाके अलग अलग देशों में खोलेंगे और चीज़ों को एक्सपोर्ट इंपोर्ट करेंगे। तो इस तरीके से जैसे आप उदाहरण देख सकते हैं कि जैसे सेवा प्रदान करने के लिए बहुत सारी इंडियन कंपनी है जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां बन गई, जैसे टाटा वगैरह अगर आप देखेंगे तो वो क्या आती हैं, इसी में आती हैं, ठीक है। यहाँ पे नीचे दिया हुआ है जैसे कि टाटा हो गई और भी कुछ कंपनियां हैं इंडियन कंपनियां, वो सारी ऐसे ही बहुराष्ट्रीय कंपनियां बनी हैं। I T उद्योगों में सेवा प्रदान करने के लिए नए अवसर भी मिलते हैं जो ये टॉप कंपनियां हैं। जितनी भी इंडिया में आजकल बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो स्टैब्लिश हैं वो ज़्यादातर I T company होती हैं, ठीक है। तो इससे आप दो कॉलम में देखोगे दोनों लोगों का फ़ायदा हुआ है। अगर आप बहुराष्ट्रीय कंपनियों की बात करो तो उनको भी अच्छा फ़ायदा हुआ है और ज़्यादा निवेश बढ़ा है। भारत की जो टॉप कंपनी यानी शक्तिशाली पावरफुल कंपनी वाले हैं उन लोगों को भी फ़ायदा हुआ है। अब बात करते हैं उन लोगों की जो छोटे निर्माता थे। छोटे निर्माताओं के साथ क्या हुआ उसे देख लेते हैं। देखिए, छोटे निर्माताओं को वैश्वीकरण के कारण चुनौतियां, उनके सामने काफ़ी चुनौतियां आई और उन्हें काफ़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ा। जैसे कि छोटे निर्माताओं को प्रतिस्पर्धा के कारण बड़ी टक्कर मिली। कंपटीशन इतना बढ़ गया था कि बड़े लोग इतनी हाई फाई मशीन्स का, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं और जो छोटा मैन्युफैक्चरर है जिसका निवेश ही कम है, पैसे ही वो कम लगा सकता है, तो बताइए वो कैसे कर पाएगा कॉम्पिटिशन, कैसे सर्वाइव कर पाएगा। तो ऐस इसकी वजह से जैसे कि बैटरी बनाने वाले, ठीक है, प्लास्टिक, खिलौने, टायर, डेयरी उत्पाद, इस तरह के जो प्रोडक्ट बनाने वाले छोटे भारतीय निर्माता थे, कुछ तो ऐसे हुए कि जो कॉम्पिटिट नहीं कर पाए और कुछ तो ऐसे हुए जिन्हें अपना कारखाना और अपना कंपनी बंद करना पड़ा। जब वो अपना कारखाना और कंपनी बंद करते हैं तो सोचिए एक में एक कंपनी में लगभग कम से कम दो सौ तीन सौ लोग भी काम करते हैं, तो एक कंपनी बंद करने से तो वो दो सौ तीन सौ लोग भी बेरोजगार हो जाते हैं। तो छोटे निर्माताओं को वैश्वीकरण से नुकसान हुआ है, कोई भी फायदा नहीं हुआ है। तो यहाँ हमने देख लिया कि वैश्वीकरण का हर किसी पे समान प्रभाव नहीं पड़ा है, अलग अलग लोगों पे अलग अलग प्रभाव पड़ा है। इसके बाद देखिए आपको बॉक्स में थोड़ा सा दिया है विदेश निवेश आकर्षित करने के लिए उठाए गए कदम, कि हम विदेश निवेश को, कि बाहर से देश के लोग आएँ और हमारे देश में इन्वेस्ट करें, पैसा लगाएं, कंपनी खोलें, उसके लिए भारत ने क्या किया, क्योंकि आपको पता है जितना यहाँ पे निवेश करेंगे उतना हमारे लोगों को नौकरी मिलेगी और इससे इंडियन इकोनॉमी भी अच्छी होगी। लेकिन उसके लिए हमने क्या किया है आगे बढ़ के, तो उसके लिए हमने क्या किया है, औद्योगिक क्षेत्रों की स्थापना की है। औद्योगिक क्षेत्र क्या होते हैं, ऐसे एरिया बना दिए जाते हैं, मतलब एक पर्टिकुलर ऐसे क्षेत्र बना दिए जाते हैं जहाँ पे ये होता है कि यहाँ पे सिर्फ इंडस्ट्री इस्टेब्लिश होंगी, मतलब इंड, सारी इंडस्ट्री होंगी और वहाँ पे पूरी थ्री डी सुविधा दी जाती है, मतलब वहाँ पे सड़कें, ट्रांसपोर्ट, इंटरनेट, सारी वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। और वहाँ पे ऐसा किया जाता है कि जो कंपनी इस्टेब्लिश करेगा, जो अपनी कंपनी खोलेगा, उन्हें टैक्स में छूट दी जाएगी, उन्हें बाकी जो नियम कानून होते हैं कंपनी के लिए उनमें छूट दी जाएगी, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग उस एरिया में आकर अपनी कंपनी स्टैब्लिश करें। जैसे आप नाम लेते हैं Noida industrial area, Okhla industrial area, इस तरीके से इंडस्ट्रियल एरिया स्थापित किए जाते हैं, ठीक है, जिसको हम कहते हैं औद्योगिक क्षेत्रों की स्थापना। तो ऐसे क्षेत्र बनाए गए। ये होते क्या हैं, इनमें बिजली, पानी, सड़क, परिवहन, भंडारण, मनोरंजन, शैक्षिक सुविधाएं जैसी विश्व स्तरीय सुविधाएं दी जाती हैं, यानी वर्ल्ड क्लास स्कूल भी होगा तो इंटरनेशनल स्कूल्स होंगे वहाँ पे, कॉलेज होगा इंटरनेशनल होगा, कि जहाँ पे अगर कोई आकर अपना स्टैब्लिश कर रहा है और वहाँ पे रह भी रहा है तो उसको सारी फैसिलिटी मिलनी चाहिए, जिससे लोग और आकर्षित होकर इंडिया में निवेश करें। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एस ई जेड, ठीक है। एस ई जेड क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये इसका फुल फॉर्म होता है, रीजनल जो एरिया का फुल फॉर्म होता है किसका, औद्योगिक क्षेत्रों की स्थापना। इसके बाद हम देखते हैं तो इससे क्या होता है, इसके साथ में इससे एस ई जेड में क्या क्या किया जाता है। एस ई जेड उत्पादक इकाई में रहने वाली कंपनियों को शुरुआती पाँच वर्ष के लिए कर में भुगतान नहीं करना होता। मतलब जो ये सरकार के द्वारा क्षेत्र बनाए जाते हैं एस ई जेड क्षेत्र जिन्हें कहते हैं, यहाँ पे अगर आप कंपनी इस्टेब्लिश करते हैं तो यहाँ पे पाँच साल के लिए आपको इम्पोर्ट पे टैक्स नहीं देना पड़ता, यानी जो आयात करते हैं उस पर आपको टैक्स नहीं भरना पड़ता। दूसरा क्या है, श्रम कानूनों में लचीलापन। श्रम कानून क्या होता है कि जो आपके यहाँ लेबर काम करेगी उसके लिए कुछ सरकार ने गाइडलाइन बनाई है, कानून बनाया है कि आपको इनको ये सुविधाएं देनी पड़ेंगी, जैसे चिकित्सा सुविधाएं होती हैं, E S I medical facility होती हैं, इसके अलावा कुछ और <clears throat> फैसिलिटी हैं जो प्रोवाइड करनी पड़ती हैं। तो वो श्रम कानून में आपको लचीलापन कि कुछ स्तर तक आप उन कानूनों को फॉलो नहीं करते तब भी आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। नंबर थ्री क्या है, आप लोगों को, वर्कर्स को परमानेंट ना रख के टेम्परेरी भी रख सकते हैं, यानी अस्थायी तौर पर भी वर्कर्स को रख सकते हैं। जब आपके यहाँ काम बहुत ज़्यादा हो तो आप अस्थायी तौर पर वर्कर्स को रख सकते हैं, ठीक है। ऐसा कानून नहीं होगा कि आप परमानेंट वर्कर्स को हायर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग आकर्षित हों और कंपनियाँ खोलें अपनी। ये कंपनी के लिए श्रम की लागत को कम करने के लिए, इससे क्या होता है कि जब लोग, क्या होता है कंपनी जब उनको डिमांड होती है, बहुत ज़्यादा काम होता है तो सौ मजदूर रख लिए, फिर काम कम होता है तो पचास मजदूर कर देते हैं। इससे क्या होता है कि कंपनी को फ़ायदा होता है कि कंपनी का ज़्यादा पैसा नहीं जाता। अगर वो सौ मेंबर्स को रखे रहे परमानेंट तो क्या होगा, उनके पास काम नहीं है तब भी उन्हें सैलरी देनी पड़ेगी। तो इस तरीके से इस तरह के कानून बनाए गए जिससे कंपनी को फ़ायदा हो और कंपनियाँ निवेश करें। फिर भी विदेशी कंपनियाँ अब भी संतुष्ट नहीं हैं और श्रम कानूनों में अधिक लचीलापन चाहती हैं, पर फिर भी जो कंपनियां हैं वो कहती हैं कि अभी भी हम सेटिस्फाई नहीं हैं, हमें और ज़्यादा बेनिफिट्स मिलने चाहिए। तो आप बताइए, हम श्रमिकों के बेनिफिट काट के कंपनियों को कंपनी बेनिफिट्स दे रहे हैं, उसके बाद भी वो कहते हैं कि हमें और बेनिफिट दिए जाने चाहिए, तब जाके हम और ज़्यादा निवेश करने के लिए एग्री होंगे। इसके बाद एक और बॉक्स दिया हुआ है आपको नीचे, और इसमें थोड़ा आपको धुंधला दिखेगा क्योंकि ये जो बॉक्स है बहुत छोटा लिखा हुआ है, फिर भी मैंने मैक्सिमम जूम आपके लिए कर दिया है। कुछ बच्चों के फ़ोन में वीडियो क्वालिटी क्लियर नहीं आती, तो वो क्लियर इसलिए नहीं आती बेटा, यहाँ से हाई रिजोल्यूशन में अपलोड किया जाता है आपके लिए वीडियो। कुछ लोगों के फ़ोन में रिजोल्यूशन सेट नहीं होता, आपका जो वीडियो देख रहे हैं उसमें थ्री डॉट होता है, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो होता है वीडियो क्वालिटी, वहाँ पे वीडियो क्वालिटी में रिजोल्यूशन एक ऑप्शन होता है, रिजोल्यूशन में जाके मैक्सिमम जो लेवल है वो सेट कर दो, आपका वीडियो क्लियर दिखेगा। कई छोटे फ़ोन होते हैं, पुराने फ़ोन होते हैं, तो उसमें रिजोल्यूशन सेट नहीं होता है तो आपको करना पड़ता है, ठीक है, फिर आपका वीडियो बिल्कुल क्लियर आएगा। इसके बाद बताया है इस प्रकार सभी को वैश्वीकरण का एक समान लाभ नहीं हुआ है। तो हम ये कह सकते हैं कि हर वर्ग को वैश्वीकरण का समान लाभ नहीं हुआ है। सवाल यह है कि सभी के लिए अवसर पैदा करने के लिए वैश्वीकरण को और अधिक निष्पक्ष कैसा बनाया जाए। तो वैश्वीकरण अच्छी चीज़ है, लेकिन सबको फायदा हो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ऐसा सोचा जाना चाहिए, ये एक प्रश्न होना चाहिए। बेहतर तरीके से सब लोग साझा कर सके उसका फ़ायदा। फ़ायदा हो रहा है तो हर किसी को होना चाहिए ना, चाहे वो एक गरीब है, अमीर है, चाहे वो स्त्री है, पुरुष है, सबको फ़ायदा होना चाहिए।
इसके लिए सरकार की नीतियों को न केवल अमीर, शक्तिशाली बल्कि देश के सभी लोगों के साथ मिलकर बनानी चाहिए। मतलब जो सरकार कानून बनाए या नियम बनाए तो ऐसा बनाए जिससे केवल कंपनी के मालिक को नहीं, वर्कर को भी फायदा हो। उदाहरण के लिए सरकार यह सुनिश्चित कर सकती है कि श्रम कानून ठीक से लागू हों। तो सबसे पहले सरकार ये कर सकती है कि जो लेबर के लिए कानून बने हैं वो सही से लागू हो भी रहे हैं कि नहीं, कि बस पेपर में लिखे हुए हैं वो कानून। और श्रमिकों को उनके अधिकार मिले, श्रमिकों को जितने अधिकार मिलने चाहिए वो उनको मिलने चाहिए। उसके अलावा बाधाओं का उपयोग ना हो, व्यापार अच्छे तरीके से हो सके, उचित नियमों के लिए विश्व व्यापार संगठन में बातचीत की जाए। हमने पढ़ा था कि एक विश्व व्यापार संगठन है जिसे डब्ल्यू टी ओ कहते हैं, तो डब्ल्यू टी ओ नज़र रखता है। तो डब्ल्यू टी ओ से बात करके कुछ ऐसे नियम बनाने चाहिए जो सभी देश फॉलो करें कि अगर विदेश की कंपनी आके भारत में काम करती है तो भैया हमारे श्रमिकों को वो अधिकार दें जो उन्हें मिलने चाहिए। ठीक है, अब देखिए आपको फिर से आज चार क्वेश्चन दिए हुए हैं। यहाँ पे पहले में वैश्वीकरण का प्रभाव बोला है कि सबके लिए एक समान नहीं है, इसमें उत्तर दीजिए, और दो इसमें तर्क दीजिए आपके उत्तर के। दूसरा एस ई जेड क्या होता है और इससे निवेश कैसे आकर्षित होता है, ठीक है, कैसे योगदान दिया है। थर्ड आपका मैं पूरा क्वेश्चन रीड नहीं करूंगी क्योंकि हम सॉल्यूशन में रीड करेंगे, ये आपका केस स्टडी है। फोर्थ बोला है निष्पक्ष वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं और इसके लिए क्या किया जा सकता है। तो चलिए आंसर देख लेते हैं। नंबर वन क्वेश्चन है, वैश्वीकरण का प्रभाव सभी के लिए फायदेमंद साबित नहीं हुआ है, क्या आप इस कथन से सहमत हैं? अपने उत्तर के समर्थन में दो तर्क दीजिए। तो वैश्वीकरण का सब पे समान प्रभाव नहीं हुआ, ये हमने अभी डिस्कस किया कि आपने देखा किसी को फायदा हुआ किसी को नुकसान हुआ, तो वही आपको अपने आंसर में देना है। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, वैश्वीकरण का प्रभाव सभी के लिए फायदेमंद साबित नहीं हुआ, हम इस बात से पूर्णतः सहमत हैं जिसके निम्नलिखित कारण है। पहले तो आपने एग्री कर लिया कि हाँ जी हम सहमत नहीं हैं और इसके पीछे निम्नलिखित कारण है, नंबर वन। नंबर टू मैंने सिखाया है आपको हमेशा पॉइंट में आंसर देना है Social studies में। नंबर वन क्या है, छोटे निर्माताओं को प्रतिस्पर्धा का कड़ा सामना करना पड़ा जिसके फलस्वरूप कई निर्माताओं को अपनी कंपनी बंद करनी पड़ी। जो छोटे मैन्युफैक्चरर हैं उनका सबसे ज़्यादा लॉस हुआ, हमने देखा था थर्ड कॉलम में। तो कई तो ऐसे थे जो कंपटीशन का सामना नहीं कर पाए और कईयों को अपनी कंपनी बंद करनी पड़ी। उदाहरण स्वरूप बैटरी, खिलौना, टायर आदि बनाने वाली कंपनियां। नंबर टू पॉइंट क्या है, कई श्रमिक अपना रोजगार खो बैठे हैं तथा कईयों को लचीले ढंग से रोजगार प्राप्त होता है। जब कोई कंपनी बंद हो जाती है तो उसमें काम करने वाले जितनी भी लेबर है, जितनी भी वर्कर है, वो बेरोजगार हो जाती है। इसका उदाहरण आप देख सकते हैं कोविड के टाइम में एटलास जो साइकिल बनाने वाली एक बहुत बड़ी कंपनी थी, इंटरनेशनल कंपनी थी, भारत की बहुराष्ट्रीय कंपनी थी, वो बंद हो जाती है। और जब वो बंद हो जाती है तो एक दिन में उसके जितने भी काम करने वाले वर्कर्स थे वो सारे बेरोजगार हो जाते हैं। तो कुछ लोग तो बेरोजगार हो जाते हैं और कुछ लोगों को कहीं पर काम भी मिलता है। तो कैसे मिलता है, लचीले ढंग से। लचीले ढंग का मतलब होता है कि उनको टेम्परेरी नौकरी मिलती है कि जब तक भैया काम है तब तक आप नौकरी रहेगी, वरना टेम्परेरी हायर करते हैं, अस्थायी तौर पे काम खत्म होता है तो उन्हें हटा दिया जाता है। तो ये दो लोगों पे जो प्रभाव पड़ा, इसकी ये इस कथन की पुष्टि है कि सब पे समान प्रभाव नहीं पड़ा। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम चलेंगे नंबर टू पे। अगर पूछेंगे कि फ़ायदा किस किस का हुआ, तब आप बोलेंगे कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों का फ़ायदा हुआ, बड़े उद्योगपति और निर्माताओं का फ़ायदा हुआ, उत्पादकों जो बड़े कंपनी वाले हैं उनका फ़ायदा हुआ। अब दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा था कि एस ई जेड एस क्या है, जिसको हिंदी में औद्योगिक क्षेत्र कहते हैं, वो क्या है, उन्होंने विदेश निवेश को कैसे आकर्षित करने में योगदान दिया है और विदेश निवेश को, फॉरेन इन्वेस्टमेंट को किस तरीके से उन्होंने बढ़ावा दिया है। तो दो क्वेश्चन पूछे हैं, तो नंबर वन का आंसर क्या होगा, विशेष आर्थिक क्षेत्र अथवा सेज, इसे शॉर्ट फॉर्म में सेज कहते हैं या विशेष आर्थिक क्षेत्र कहते हैं, विशेष रूप से परिभाषित उस भौगोलिक क्षेत्र को कहते हैं जहां व्यापार, आर्थिक क्रियाकलाप, उत्पादन तथा अन्य व्यावसायिक गतिविधियों को संचालित किया जाता है। मतलब ऐसे क्षेत्र होते हैं, ऐसे भौगोलिक क्षेत्र बनाए जाते हैं जहां बिजनेस और आर्थिक यानी इकोनॉमिक एक्टिविटी जो की जाती है, पैसों से लेकर एक्टिविटी की जाती है, प्रोडक्शन के बारे में काम किया जाता है, मतलब पूरा बिजनेस ओरिएंटेड जो एरिया होता है स्पेशलाइज्ड उसको बनाया जाता है इसी के लिए, व्यापार के लिए, ठीक है। कंपनियों को एस्टैब्लिश करने के लिए उन्हें हम क्या बोलते हैं, एस ई जेड, जिसका फुल फॉर्म होता है आर्थिक क्षेत्र और इसे सेज भी कहते हैं। तो हमने पहले का उत्तर दे दिया। दूसरा पूछा है आपने, उन्होंने विदेश निवेश को आकर्षित करने में कैसे योगदान दिया है। तो पहले आप लिखेंगे एस ई जेड एस ने विदेश निवेश को आकर्षित करने में निम्न प्रकार से योगदान दिया है। आंसर आपको हमेशा पॉइंट्स में लिखने हैं, क्योंकि पॉइंट बना के जब आप लिखते हैं तो आप डिटेल में उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, टीचर के लिए मार्किंग करना आसान होता है और आपको पढ़ना और समझाना भी आसान होता है। Number one, S E Z में उत्पादन इकाई रखने वाली कंपनियों को शुरुआती पाँच वर्षों के लिए कर भुगतान नहीं करना पड़ता। मतलब जब आप कंपनी स्टैब्लिश करते हैं एस ई जेड एरिया में तो आपको इनिशियल शुरू के पाँच साल में आपको टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, जितना भी इंपोर्ट कर रहे हैं उस पर आपको टैक्स नहीं भरना पड़ेगा। श्रमिक श्रमिकों को नियमित रूप से काम पर रखने के बजाय काम के तीव्र दबाव होने पर कंपनियां छोटी अवधि के लिए लचीले ढंग से काम पर रख सकती हैं। ऐसे क्षेत्र में जो कंपनियां होती हैं वो श्रमिकों को ज़रूरी नहीं है कि परमानेंट श्रमिक हायर करें, अस्थायी तौर पर श्रमिकों को हायर कर सकते हैं, रख सकते हैं, जब काम की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है उस तरीके से वो लोग रख सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं लचीले ढंग से रख सकते हैं। थर्ड पॉइंट क्या है कि एस ई जेड की इकाइयों के विकास, संचालन और संधारण के लिए आवश्यक वस्तुओं को देश विदेश से मंगवाने पर ड्यूटी नहीं देनी पड़ती। मतलब जो अलग अलग ड्यूटीज़ देनी पड़ती हैं वो ड्यूटी नहीं देनी पड़ती, वो पैसे नहीं देने पड़ते हैं अगर इन कंपनियों को चाहे भारत से या विदेश से कोई सामान मंगवाना है तो वो। तो ये सारा क्यों किया जाता है? जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियां आकर्षित हों और वो निवेश करें। तो ये इस पूरा कंप्लीट आंसर है इसका, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम चलेंगे इंटरेस्टिंग से केस स्टडी पे। अब देखिए आपकी केस स्टडी आ गई है, बहुत ध्यान से सुनना है केस स्टडी को। रमन एक जूता बनाने वाली फैक्ट्री में एक स्थायी कर्मचारी के रूप में काम कर रहा है। रमन एक पर्सन है, एक आदमी है जो एक जूता बनाने वाली फैक्ट्री में काम करते हैं, सॉरी, और इस कंपनी में भी वो स्थायी कर्मचारी हैं। एक एक वर्ड को आपको बहुत ध्यान से अंडरलाइन करना है। जब आप केस स्टडी पढ़ें तो जो वर्ड आपको थोड़ा ये ऐसा लगता है की वर्ड है, उसको पेंसिल से अंडरलाइन कर ले। जैसे स्थायी, स्थायी कर्मचारी का मतलब होता है परमानेंट, ठीक है। जॉब दो तरीके की होती है, एक होता है आप टेम्परेरी काम करते हैं कि आप कुछ महीने के लिए कर रहे हैं, एक साल के लिए कर रहे हैं, और स्थायी मतलब आप परमानेंट मेंबर होते हैं। तो जूता बनाने वाली कंपनी में वो स्थायी कर्मचारी के रूप में काम कर रहे थे। प्रतिस्पर्धा के कारण कारखाने बंद हो गए। इतना जो कंपटीशन था उसकी वजह से उनकी कंपनी भी बंद हो जाती है और उन्होंने अपनी नौकरी खो दी। अब क्या हुआ, जब कंपनी ही बंद हो गई तो परमानेंट अस्थायी और अस्थायी की तो बात ही नहीं, उनकी नौकरी चली गई, वो अपनी नौकरी खो बैठे। उन्हें एक कंपनी द्वारा उनके पिछले वेतन के आधार पर पिछले वेतन के आधार पर काम पर रखा गया था। अब उनके जो एक नई कंपनी में वो काम पे लगते हैं तो वहाँ उनके जो लास्ट कंपनी में जहाँ पे ये परमानेंट थे, जूता बनाने वाली कंपनी में, उसकी आधी सैलरी पर उन्हें रखा जाता है। मान लो जूता बनाने वाली कंपनी में उनकी सैलरी दस हज़ार थी तो एक नई कंपनी में उन्हें काम तो मिलता है लेकिन वहाँ उन्हें आधी सैलरी, समझ लो पाँच हज़ार पे उन्हें काम मिलता है। यहाँ वैल्यू नहीं दी है, मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ, ठीक है। जो अस्थायी आधार पर काम अवधि के लिए लचीले ढंग से श्रमिकों को काम पर रखा गया है। अब जो ये नई कंपनी में गए हैं यहाँ पे श्रमिकों को अस्थायी तौर पे रखा गया है, मतलब लचीले ढंग से, मतलब जब तक काम है तब तक के लिए उन्हें हायर किया गया है, आधी सैलरी पे हायर किया गया है, ठीक है, समझ सकते हैं। पहले तो नौकरी चली गई बंदे की, उसके बाद उन्हें जो नौकरी मिलती है वो उनकी सैलरी की आधी सैलरी, सैलरी बढ़नी चाहिए पर उनकी सैलरी की आधी सैलरी हो जाए तो सोचिए क्या स्थिति होगी। और उसके बाद भी जो नौकरी है वो परमानेंट नहीं है, कभी भी जा सकती है, अस्थायी नौकरी है। अब आगे बोला है रमन और उसके साथी कर्मचारी पर इसका क्या प्रभाव हुआ होगा। अब जो रमन है, रमन के साथ और भी लोग उस कंपनी में काम करते होंगे, उस पर, उन सभी पर इसका क्या प्रभाव होगा, उन्हें किस तरह का नुकसान हो सकता है और उन्हें क्या नुकसान होगा। दो बातें आपको बतानी है, क्या प्रभाव होगा, क्या नुकसान। आपको केस स्टडी समझ में आ गई अच्छे से। अब आप इसका आंसर देखिए। रमन एक स्थायी नौकरी खो खोकर अब एक अस्थायी कर्मचारी के रूप में आधे वेतन पर काम कर रहे हैं। पहले आप स्टेटमेंट की पुष्टि करेंगे कि हाँ, जो रमन है वो अपनी नौकरी खो बैठे हैं और नौकरी खोकर उन्होंने स्थायी से अब उनकी नौकरी कैसी है, अस्थायी नौकरी में आधे वेतन पे काम कर रहे हैं, जिसका रमन और उनके साथी कर्मचारियों पर निम्नलिखित प्रभाव होगा। दो प्रश्न पूछे हैं, क्या प्रभाव होगा और दूसरा उन्हें क्या नुकसान होगा। तो पहले आप बताएंगे उन पर क्या प्रभाव होगा। प्रभाव में आप दो पॉइंट लिखेंगे। रमन और उनके साथी कर्मचारी को नौकरी की असुरक्षा का सामना करना पड़ेगा। नौकरी की असुरक्षा, क्योंकि ये जो नौकरी है ये अस्थायी है, कभी भी जा सकती है, तो उनको हमेशा ये रहेगा कि भाई मुझे नई नौकरी ढूंढनी है, पता नहीं कब तक यहाँ, मतलब उन्हें काम करते करते भी दिमाग में ये सारी हमेशा चलता रहेगा कि उनकी नौकरी की क्या है, नौकरी की असुरक्षा है, उनकी नौकरी कभी भी जा सकती है, ठीक है। और सोचिए ऐसे में कोई इंसान कैसे काम कर पाएगा। नंबर टू, आधे वेतन के कारण उन्हें अपनी न्यूनतम आवश्यकताओं को भी पूरा करना अत्यंत कठिन हो जाएगा। आधी सैलरी मिल रही है, जितनी सैलरी इंसान की होती है उसमें भी उसकी आवश्यकताएं पूरी नहीं हो पाती, तो ऐसे में अचानक से आधी सैलरी हो जाए तो उसके लिए रहना और अपना किराया निकाल पाना, घर से मतलब जहाँ पे भी वो निवास स्थान में रहते होंगे वहाँ से कंपनी तक जाना, उसका किराया और अपनी जो ज़रूरतें हैं वो भी पूरा कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। चाहे हम रमन की बात करें चाहे उनके साथियों की बात करें। तो ये पॉइंट हो गए कि उन पे प्रभाव क्या पड़ेगा। दो पॉइंट कि एक तो हो गया कि उन्हें नौकरी की असुरक्षा रहेगी, दूसरा उन्हें आर्थिक तंगी काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। तो ये दो पॉइंट हो गए। इसी आंसर को आगे हम लिखेंगे। नेक्स्ट इसमें पूछा था रमन और उनके साथियों को कई तरह के नुकसान हो सकते हैं, कि उनको नुकसान क्या हो सकते हैं। प्रभाव हमने देख लिया, अब बताना है आपको नुकसान क्या हो सकते हैं। तो उनको कई नुकसान हो सकते हैं, जैसे उन्हें आर्थिक तथा मानसिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है। पहली बात तो फाइनेंशियल पैसों की प्रॉब्लम तो होगी, आप सब समझते हैं, आर्थिक समस्या। और जब आपको पैसे की समस्या है, काम की समस्या है, जो इंसान पूरे परिवार के लिए मान लीजिए काम कर रहा है, उनके परिवार में कोई और नौकरी करने वाला नहीं है, तो उनके ऊपर कितना प्रेशर होगा, कितना तनाव होगा, ये आप लोग सोच सकते हैं। तो आर्थिक प्लस मानसिक तनाव दोनों का सामना करना पड़ सकता है, मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रेस और टेंशन का। और ये आप लोग भी समझ सकते हैं क्योंकि कोविड के टाइम में भी बहुत सारे लोगों ने देखा कि कई लोगों की जॉब चली गई, फैमिली में किसी ना किसी भाई बहन की जॉब गई होगी, पापा या किसी भी रिलेटिव की, तो आपने देखा होगा कितनी दिक्कतें होती हैं, ठीक है, कि स्कूल नहीं चल रहे हैं और इतनी सारी दिक्कतें होती हैं फाइनेंशियल, बाकी सारे काम तो देने पड़ते हैं ना, पैसे तो आपके लगते ही हैं, आपको चीज़ें तो खरीदनी पड़ती हैं। तो देखिए, तो पहला क्या होगा, आर्थिक और मानसिक तनाव का सामना करना पड़ेगा। दूसरा, कंपनी द्वारा श्रमिकों को लचीले ढंग से काम पर रखा गया है, जिसके फलस्वरूप रमन तथा उनके साथियों को श्रमिक कानून की सुरक्षा भी प्राप्त नहीं होगी। श्रमिक कानून होता है, जो लेबर कानून होता है, वो श्रमिकों को कुछ राइट देता है कि भाई श्रमिक के साथ अत्याचार हुआ तो जो श्रमिक है वो कोर्ट जा सकता है और बोलेगा कि भाई मेरे साथ अत्याचार हुआ है, मुझे ये ये अधिकार मिलने चाहिए। लेकिन उनको अगर लचीले ढंग से रखा गया है तो आपको पता है छूट दी जाती है कंपनियों को, कंपनियां ज़्यादा काम करवा सकती हैं, कंपनियां कम वेतन दे सकती हैं, ठीक है, और अस्थायी तौर पे भी हायर, तो ऐसे में उन्हें कानून, श्रमिक कानूनों की सुरक्षा भी नहीं मिलेगी। दूसरा, तीसरा पॉइंट क्या होगा, इसका रमन के स्वास्थ्य पर भी बुरा प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि वो तनाव में रहेंगे, ऊपर से उनको इस तरीके से काम में भी ज़्यादा कम हो सकता है, तो इसका उनके शारीरिक स्वास्थ्य पर भी प्रभाव पड़ सकता है। और क्या नुकसान हो सकता है, आर्थिक तंगी के कारण पारिवारिक समस्याएं हो सकती हैं। जब आप काम में संतुष्ट नहीं हैं तो आप परिवार में भी परिवार में भी एक तनाव का माहौल हो जाता है, तो पारिवारिक समस्याएं भी हो सकती हैं तथा संभव है पारिवारिक कार्यक्रम में भी कई बार शामिल ना हो। कई बार इन सब परेशानियों की वजह से हो सकता है उनके फैमिली में कोई शादी हो, कोई समारोह हो, वो इन सब में भी शामिल ना हो पाएँ। किस वजह से? क्योंकि वो अपनी नौकरी के लिए चिंता में होंगे। तो ये सारी परेशानियाँ हैं जिनका उन्हें सामना करना पड़ सकता है। तो ये कंप्लीट आंसर है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बहुत अच्छी केस स्टडी है। आप लोग अगर रिलेट करके, अपनी ज़िंदगी से रिलेट करके आसपास उदाहरण देख के करेंगे तो आप बहुत आसानी से आंसर लिख लेंगे। कोई भी केस स्टडी को देख लीजिए, अपने आसपास ऐसा कहीं हुआ था और फिर क्या हुआ था उसके अकॉर्डिंग आंसर लिखेंगे तो आप बेटा बहुत आसानी से केस स्टडी सॉल्व कर पाएंगे। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हम चलते हैं नेक्स्ट पे। फोर्थ में पूछा है निष्पक्ष वैश्वीकरण से आप क्या अभिप्राय है, आपको क्या लगता है निष्पक्ष वैश्वीकरण का समानता और न्याय कैसे सुनिश्चित की जा सकती है। पहले पूछा है निष्पक्ष, अभी तक वैश्वीकरण पर रहे थे, अब पूछा है निष्पक्ष वैश्वीकरण से क्या समझते हैं। दूसरा, अगर निष्पक्ष वैश्वीकरण हो तो इससे समानता और न्याय को कैसे सुनिश्चित किया जा सकता है। तो पहले आप परिभाषा लिखेंगे। निष्पक्ष वैश्वीकरण का अर्थ है वैश्वीकरण के लाभों को सभी को समान रूप से साझा किया जाए, यानी वैश्वीकरण के जो बेनिफिट हो रहे हैं वो सबको समान मिले, चाहे वो मालिक हो, कर्मचारी हो और छोटा वर्ग हो, बड़ा वर्ग हो। तो निष्पक्ष मतलब बिना भेदभाव, सिंपल, बिना भेदभाव। निष्पक्ष वैश्वीकरण का अर्थ है वैश्वीकरण के लाभों को सभी को समान रूप से साझा किया जाए। इसके बाद इससे कैसे सुरक्षा होगी, तो आप लिखेंगे निष्पक्ष वैश्वीकरण द्वारा समानता और न्याय को निम्नलिखित प्रकार से सुनिश्चित किया जा सकता है और उसके पॉइंट लिख देंगे। हमेशा ऐसे पहले लिखें कि निम्नलिखित प्रकार से किया जा सकता है और फिर पॉइंट लिखेंगे। नंबर वन, श्रम कानूनों में सुधार कर जिन्हें जमीनी स्तर पर लागू किया जाना चाहिए। सबसे पहले तो जो श्रम कानून बनाए गए हैं उनमें सुधार किया जाना चाहिए। श्रम कानून आज के दौर में, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी में हम जी रहे हैं, तो उसके हिसाब से डिज़ाइन किया जाना चाहिए और ऐसा नहीं है केवल पेपर पे लिख दिया, वो कानून लागू होना चाहिए। ठीक है, नंबर वन, तो सबके लिए बराबरी होगी। नंबर टू क्या है, सरकार को नीतियां न केवल अमीर शक्तिशाली बल्कि देश के सभी लोगों के हितों को ध्यान में रख के बनाना चाहिए। जब सरकार नीति बनाती है, कोई नियम बनाती है, तो ऐसे बनाए कि केवल बिजनेसमैन को फायदा और अमीरों को फायदा ना हो, हर वर्ग को फायदा हो। हर वर्ग, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, सबको बराबर का फायदा मिलना चाहिए और ऐसा ध्यान रखकर नियम बनाना चाहिए। नंबर थर्ड क्या है, छोटे निर्माताओं को भी ऐसा मंच मिले कि वे अपने व्यापार को बढ़ा सकें। मतलब जो छोटे मैन्युफैक्चरर हैं, ऐसी स्थिति ना आए कि उन्हें अपनी कंपनी बंद करनी पड़े, बल्कि उन्हें भी टेक्नोलॉजी के साथ ऐसे जोड़ें, ऐसे उन्हें मंच प्रोवाइड करें कि जहां वो अपने बिजनेस को बढ़ा सकें और वैश्वीकरण का वो भी लाभ उठा सकें। क्योंकि इससे क्या होगा, अर्थव्यवस्था, हमारी जो अर्थव्यवस्था है मजबूत होगी, क्योंकि एक छोटा व्यापारी हो वो भी लोगों को काम दे रहा है, ठीक है, उससे भी भारत में विदेश का पैसा आएगा, तो अगर वो अपने व्यापार को बढ़ाता है तो इससे भी अर्थव्यवस्था अच्छी होगी। नंबर फोर्थ क्या है, महिला श्रमिकों के लिए भी श्रमिक कानून में विशेष सुधार किए जाएं, क्योंकि हम बात कर रहे हैं निष्पक्ष, यानी किसी के साथ भेदभाव ना हो। तो जो लेबर में जो फीमेल करती है, कई बार क्या होता है सेम काम के लिए पुरुष को ज़्यादा पैसे दिए जाते हैं, महिला को कम दिए जाते हैं, तो ऐसा ना हो सबके लिए। और कई बार आप देखते हैं कि जो महिलाएं हैं और वो लेबर हैं, तो कई बार गर्भवती महिलाएं भी काम कर रही होती हैं और उनको सुधार नहीं किया जाता उन कानूनों में, उनको अलग से सुविधाएं नहीं दी जाती, बल्कि उन्हें दी जानी चाहिए, क्योंकि ऐसा होना चाहिए पर होता नहीं है। कई बार क्या होता है, महिला के साथ छोटे छोटे बच्चे काम पे लगे हुए हैं, वो काम नहीं करना चाहिए, उन्हें पढ़ना चाहिए, लेकिन उनके लिए भी तो कोई सुविधा होनी चाहिए। तो ऐसा होना चाहिए कि अगर बहुत छोटा बच्चा है तो कोई वहाँ पे प्ले स्कूल होना चाहिए ऐसी जगहों पे जहाँ पे वो लोग अपने बच्चों को छोड़ सकें। तो ऐसे नियम बनाने चाहिए जहाँ पे चाहे महिला का हो, ठीक है, चाहे पुरुष हो, बच्चे हो, सब लोगों को ध्यान में रखकर कानून बनाना चाहिए, तभी वैश्वीकरण का असली फायदा सबको मिलेगा और वही होगा निष्पक्ष वैश्वीकरण। तो ये पूरा कंप्लीट आंसर है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये वर्क वीक की लास्ट वर्कशीट है, बहुत इंटरेस्टिंग है। I hope आपको समझ में आ गई होगी और आप अब सीख रहे होंगे कि आपको एक बिजनेसमैन माइंडसेट से कैसे सोचना है, ठीक है, और कैसे आपको जो केस स्टडी है उन्हें सॉल्व करना है। कोई डाउट होता है तो फिर भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपको अच्छा लगता है तो वो भी बता सकते हैं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और पढ़ते रहें। Take care, bye bye.